उत्तर प्रदेश में कुरोना के कारण बने गंबीर हालात को देखते हुए योगी सरकार ने लोगडाउन सोमवार तक बढ़ा दिया है। इसके बाद आज उत्तर प्रदेश सरकार ने मास्क न पहने वालों पर कड़ी करवाई के निर्देश दिये बिना मास्क के बाहर निकलने वालों पर पहली बार एक हजार रुपया जुर्माने का प्रावधान किया गया है। मुख्यमंत्री योगी ने अफसरों के संग बैठक में कहा कि कोविट का वर्तमान स्ट्रेंड लगातार अपना रुप बदल रहा है। पहली बार की तुलना में 30 से 50 गुरा अधिक संक्रामक है। कुछ केस में देखा गया है कि कोविट टेस्ट में भी इसकी पुस्टी नहीं हो रही है। जबकि सिटी स्कैन में पता लग रहा है कि उनके फेफड़े कोविट से प्रभावित हो गए हैं। ऐसे में हमें और सतरक्ता बरतने की अवशकता है। आपको बता दे कि ग्रामर इलाकों में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बुदवार से घर-घर जाच अवियान शुरू होगा या अवियान 9 मई तक चलेगा। इस दरावन गाउं के हर वेक्ति के बारे में जानकारी ली जाएगी। जिन लोगों में कोरोना के लक्षण होंगे। अथवार जो दूसरे प्रदेश से लोट कर आए हैं उनकी कोविट जाच की जाएगी। इसके साथ ही गाउं में लगाएगी टी में लोगों को स्वास्त के बारे में जानकारी देंगी। परिवार में किसी को बुखार हो तो उसे मेडिकल के उपलब्त कराया जाएगा।